हेलो, आज हम बात करने जा रहे हैं jamia millia islamia के जो है b.ed के Entrance test के syllabus के बारे में बात करने जा रहे हैं कि आप कैसे जो है b.ed के Entrance test की प्रिपरेशन कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, एक और चीज़ मेरे को आपसे बात करनी है कि सबसे पहले ज़रूरी चीज़ कि जो b.ed का Entrance test का syllabus है 2020 से जो है चेंज हो गया है। ठीक है, 2020 में आपने देखा होगा अलग तरीके का पैटर्न था Entrance test का syllabus का, और इसकी मैंने वीडियोस पहले ही बना दी थी जब Entrance test का syllabus चेंज हुआ था, पर बच्चों ने इस बात पे यकीन नहीं करा था। बच्चे कह रहे थे कि ये जो है ये syllabus अभी नहीं हुआ है। तो देखिए, आपको ना मेरी बात माननी है ना ही किसी और की बात माननी है, आपको जो है jamia millia islamia की साइट पे चेक करना है क्या syllabus चेंज हुआ है या फिर नहीं हुआ है। syllabus चेंज हुआ था तभी मैंने आप लोगों को बताया था, पर फिर भी कई बच्चों ने उस syllabus के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन नहीं करी थी और उन्होंने अपने ही अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करी थी, जिस वजह से उन लोगों को प्रॉब्लम हुई थी। तो आपको syllabus ज़रूर अच्छे से चेक करना चाहिए, उसके बाद आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। आपको किसी की बात पे यकीन नहीं करना चाहिए, आपको ना मेरी बात पे यकीन करना चाहिए ना आपको किसी और की बात पे यकीन करना चाहिए। सबसे पहले आपको साइट पे विजिट करके syllabus चेक करना चाहिए, क्या syllabus में कुछ चेंजेस हुए तो वो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब इस नए syllabus में क्या चेंजेस हुआ है, सबसे पहला जो बड़ा चेंजेस आप कह सकते हैं कि जो पहले Entrance test होता था b.ed का 2019 में या फिर 2018 में, तो उसमें सब्जेक्ट के क्वेश्चन भी आते थे। जैसे आपने सब्जेक्ट ऑप्ट कर रखा है कॉमर्स या फिर पॉलिटिकल साइंस, तो उसमें 60 क्वेश्चन जो होते थे वो होते थे सब्जेक्ट के। ठीक है, तो जैसे कि अब इसमें जब syllabus चेंज हो गया तो इसमें सब्जेक्ट वाला पार्ट हट गया है और सब्जेक्ट वाला पार्ट आपसे जो है उसमें इंटरव्यू के लिए डाल दिया है। जैसे कि b.ed में जो है अब इंटरव्यू भी है। ठीक है, ये भी मैं आप लोगों को बता दूँ, एक ये भी नया चेंज है। आइए अब हम एक एक करके syllabus के बारे में बात कर लेते हैं कि आपको कैसे जो है एंट्रेंस की प्रिपरेशन करनी है। जैसे कि मैंने आप लोगों को इसमें बता दूं, पेपर जो है ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, इसमें एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं। एमसीक्यू क्वेश्चन कितने आते हैं? 170 एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं। कितने क्वेश्चन आते हैं? 170 एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं। क्या नेगेटिव मार्किंग है? बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग है। अब नेगेटिव मार्किंग कितनी होती है? 1/4 नेगेटिव मार्किंग होती है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। ठीक है, 0.25। ठीक है, अब हम बात करते हैं Entrance test का syllabus क्या रहता है और आपको उसको प्रिपरेशन कैसे करनी है। देखिए, ये हमारा Entrance test का syllabus है। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, अगर आप Entrance test की प्रिपरेशन कर रहे हैं b.ed की या फिर जामिया की कोई और भी Entrance test दे रहे होंगे तो, तो आपको सबसे पहले उसका Entrance test का पेपर करने हैं, ताकि पेपर से आप लोगों को आइडिया लग सके कि जो है एंट्रेंस का लेवल क्या रहता है, आप जो पढ़ रहे हैं वो सही पढ़ रहे हैं या फिर गलत पढ़ रहे हैं, ऐसा तो नहीं है। तो सबसे पहले आपको जो है एंट्रेंस के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने हैं, क्योंकि jamia millia islamia के b.ed के जो है पेपर ऑलरेडी सॉल्व है चैनल पे। ठीक है, एक बार वापस अगेन से जो सही तरीके से सॉल्व कर दिए जाएंगे ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। और एक ही प्लेलिस्ट में आपको b.ed के सारे पेपर मिल जाएंगे, 2020 का भी पेपर आपको उसमें मिल जाएगा, ठीक है। और जो पेपर्स अवेलेबल नहीं होंगे वो भी जल्द से जल्द अपलोड हो जाएंगे, तो आपको उसके लिए भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आइए अब बात करते हैं syllabus की। सबसे पहले जो है entrance test 170 MCQ, general intelligence से क्वेश्चन आएंगे। देखिए 30 क्वेश्चन जो है, अब इसमें जनरल इंटेलिजेंस में क्या क्या आ सकता है, देखिए reasoning, verbal reasoning, non verbal reasoning. तो आप इसके लिए कैसे प्रिपेयर करेंगे? देखिए सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया कि आप सबसे पहले क्या करेंगे, एंट्रेंस पेपर में देखेंगे लेवल क्या है जनरल इंटेलिजेंस का, ठीक है। उसके बाद अगर आप इसको बुक से परचेस करना चाहते हैं तो आप आर एस अग्रवाल जी की बुक परचेस कर सकते हैं, उससे आप लोगों का पार्ट सारा कवर हो जाएगा। और बेस्ट पार्ट रहेगा आप पेपर देखें, उसमें लेवल देखें और उसी टाइप के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करें, ये बेटर ऑप्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड पार्ट बात करते हैं सेक्शन बी, टीचिंग एप्टीट्यूड। देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड सबसे अच्छे क्वेश्चंस आपको, इसको आपको प्रिपेयर अच्छे से करना पड़ेगा। एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलता हूँ, शफीक गाइड की बुक आती है बीएड की, ठीक है, तो आप जो है शफीक गाइड जी की बुक भी परचेज़ कर सकते हैं, जो है ये भी बुक ठीक रहती है। लेटेस्ट वर्जन आप जो है परचेज़ कर लीजिएगा जब लेटेस्ट बुक अभी आ जाए, क्योंकि देखिए syllabus में चेंज हुआ है तो काफ़ी चीज़ें उसमें चेंजेस आएंगी, तो आप एक वो बुक तो ज़रूर परचेज़ कर लीजिएगा, आपको उससे थोड़ी सी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। पर आपको बुक पे डिपेंड नहीं रहना है, मैं पहले आप लोगों को क्लियर कर दूँ, ठीक है। नेक्स्ट टीचिंग एप्टीट्यूड के बाद हमारा आता है ये करंट अफेयर्स। यस, आपको इसमें जो है करंट अफेयर्स भी पढ़ने हैं। करंट अफेयर्स के लिए आप कोई भी मैगजीन परचेज कर लीजिए, मंथली मैगजीन सफिशिएंट होती है करंट अफेयर्स के लिए, ठीक है, मंथली मैगजीन जो है सफिशिएंट होती है। अब बात करते हैं हम ये जो नीचे वाला पार्ट है सेक्शन डी, देखिए ये सबसे अच्छा पार्ट है। अब इसमें हम बात करें तो आप इसको कैसे कवर करेंगे, आप इसको चाहे तो कोई एक पर्टिकुलर बुक ले सकते हैं, उससे भी कवर कर सकते हैं। आपको शफीक गाइड में ये सबके टॉपिक पे तो आंसर क्वेश्चंस जो है सारे एमसीक्यू भी आपको मिल जाएंगे, कंटेंट भी लिखा हुआ आपको इसमें से काफ़ी पार्ट मिल जाएगा, लेकिन आपको उस पर्टिकुलर बुक पे तो आप एक चीज़ पे डिपेंड नहीं रह सकते। अब देखिए आपको जनरल साइंस में आपको इसमें जो है पढ़ना पड़ेगा फिजिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, आपको इसके बारे में सारा आपको बेसिक सारा पता होना चाहिए, कोई हार्ड क्वेश्चंस नहीं आते, बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन आते हैं। अब सोशल साइंस में अगर हम बात करें, अब सोशल साइंस में देखिए इकोनॉमिक्स भी आ जाती है, हमारी हिस्ट्री भी आ जाती है, पॉलिटिकल भी आ जाती है और जियो भी आ जाती है। अब सोशल साइंस में आपको स्पेशली फोकस जो करना है वो किस पे फोकस करना है, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री पे। पॉलिटिकल साइंस वाला पार्ट अच्छे से कवर करेंगे आप और हिस्ट्री वाला पार्ट अच्छे से कवर करेंगे। अब सोशल साइंस के लिए देखिए मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताऊँ कि ये पार्ट आप कहाँ से स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। इसके लिए बेस्ट रहेगा आप जो है ग्रेजुएशन के जो एंट्रेंस पेपर आते हैं या अदर पीजी कोर्सेज के जामिया वाले, तो आप उसके पेपर भी एक बार कर लीजिएगा अच्छे से। चाहे मैं बात करूँ बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के, उसमें जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन होता है जनरल अवेयरनेस के और सोशल अवेयरनेस के उसमें जो है चालीस चालीस क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू। तो आपको एक बार वो प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि जनरल अवेयरनेस कैसी रहती है, किस टाइप के क्वेश्चन जो है पॉलिटिकल से पूछे जाते हैं। ये नहीं आप पॉलिटिकल पढ़ जाए लेकिन मेन जो पढ़ना था आपने वही नहीं पढ़ा। जैसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पूछ लिए जाते हैं, जैसे आर्टिकल 17 पूछ लिया जाता है, आर्टिकल 32 पूछ लिया जाता है, आर्टिकल 51 ए पूछ लिया जाता है। तो इससे आपको आइडिया लगेगा कि आपको किस टाइप के आर्टिकल्स कवर करने हैं, ठीक है, क्योंकि आप सारे के सारे आर्टिकल्स नहीं कवर कर सकते हैं, लेकिन आपको ये आइडिया लग जाएगा अच्छा ये आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा जा रहा है। इंपॉर्टेंट गेम्स के बारे में पता चल जाएगा आपको, काफ़ी सारा आइडिया आपको वहाँ से लगेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें जनरल न्यूमेरिकल के, तो जनरल न्यूमेरिकल्स में अगर हम बात करें तो कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको इसमें कवर करने हैं। जैसे एलसीएम के हो गए, आप एलसीएम के क्वेश्चंस कुछ कर लीजिएगा, एचसीएफ के, मल्टीप्लिकेशन के, सब्ट्रैक्शन के, missing values, average, circles, percentage, age problem. तो इस टाइप के भी जो है आपको ये सारे पार्ट कवर करने हैं ताकि आपका, और कोशिश करनी है आपको न्यूमेरिकल वाला पार्ट अच्छे से करिए ताकि यहाँ पे अगर 20 क्वेश्चंस हैं तो आप कोशिश कीजिए 20 के 20 क्वेश्चंस करेक्ट कर पाएँ, ठीक है। बहुत बेसिक्स क्वेश्चन होते हैं, आपको बस अच्छे से प्रिपेयर करना है, आपको टॉपिक वाइज प्रिपेयर करें। और सबसे ज़रूरी चीज़ और लास्ट होता है हमारा जो है लैंग्वेज, ठीक है। और मैंने पेपर आपको बता दूं जो 2020 का पेपर आया था वो कौन सी लैंग्वेज में आया था, वो हिंदी में भी था, इंग्लिश में भी था एंड उर्दू में भी था, ठीक है। ये भी चीज़ आपको याद रखनी है। नेक्स्ट एक और सबसे ज़रूरी चीज़, आप एंट्रेंस की प्रिपरेशन करेंगे तो सबसे पहली चीज़ आपको साथ के साथ नोट्स बनाते हुए चलना है। ऐसा नहीं है कि आप सारी चीज़ें मतलब जो ऐसे ही प्रिपेयर करते रहे बिना। और सबसे ज़रूरी रिवीजन, पेपर आपको सबसे पहले करना है ताकि आप लोगों को आइडिया लगे, उसके बाद आप टॉपिक वाइज प्रिपरेशन करेंगे। और ये चीज़ नहीं आपको कि सारा पेपर करना है, आपको इसमें से कुछ एरिया को अपने स्ट्रॉन्ग करना है। पहले आपको ये देखना है कि आपका इसमें से कौन सा एरिया आप अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें 3 पार्ट ये हो गए, 4 पार्ट ये हो गए, 7 पार्ट्स हैं। आपको कोशिश करनी है आपको इसमें से पहले कोई 4 से 5 पार्ट को आपको टारगेट करना है कि मुझे इस पार्ट पे अच्छे से फोकस करना है, इस पार्ट से कुछ भी आए छोड़ा नहीं जाएगा कुछ। अगर मैं बात करूँ सबसे सही मैं बात करूँ तो पूरा सेक्शन डी, सेक्शन डी आप ईजिली कवर कर सकते हैं अच्छे से अगर आप ध्यान से प्रिपेयर करेंगे तो, क्योंकि सेक्शन डी में आपके पास पढ़ने के लिए काफ़ी कंटेंट अच्छा खासा आपको मिल जाएगा, ठीक है। और सेक्शन ए में भी कोई मुश्किल नहीं है, पर ये चीज़ है आपको कोई पाँच, चार से पाँच पार्ट आपको पहले चूज़ करने हैं और आपको उसको तो अच्छे से पढ़ना है, प्रॉपर नोट्स बनाने हैं ताकि आप लोग ईजिली क्रैक कर पाएँ, ठीक है। और जनरल अवेयरनेस इस सबसे रिलेटेड जो है जनरल साइंस के क्वेश्चन, सोशल साइंस के भी क्वेश्चन काफ़ी हद तक चैनल्स पे अपलोड हैं, तो आप उसको भी कवर कर लीजिएगा आपको टाइम रहे तो। अदरवाइज़ आप जो है आप जैसे प्रिपेयर करना चाहे आप कर सकते हैं, मैंने आपको चीज़ें बता दी है, ठीक है। पर आपको ये ज़रूर करना है पास ईयर के पेपर ज़रूर करें। बाकी जितना हो सके जनरल अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस, ये जिस भी पेपर में आपको मिले जामिया के, आप सारे पेपर कर डालें, बेस्ट पार्ट ये रहता है ताकि उससे आपकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाती है और आप एक बार बुक से पार्ट ज़रूर थोड़ा-थोड़ा पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसके अलावा आप लोग कोई और डाउट आए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। Thank you.